नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है हमारे चनल वाई भाई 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 गयार में दोस्तों बता दें कि कोरोना का नया बेरियंट सामने देखने को मिल रहा है जो कि WHO यान की वर्ल्ड हेल्थ और्गनाजेशन ने इसको लेकर करके भारत को सतर्ग भी कर दिया है तो जलिए इस वीडियो में हम जाते है कि क्या इसके बार में भारत को सतर करना चाहिए और क्या सच में हमारे भारत देश को या घातक पहुंचा सकता है तो फ्रेंट से यहां पर पूरा मैं अपने लेप्टॉप में पूरा बेवरा यहां पर ओपेर कर लिया हूं और यहां पर साप ल समय के साथ मिव्टेड होते हैं इसलिए नए इस्टेन आती रहेंगे दोस्तों बता दे कि कोबिट का भी नया इस्टेन इजी 5.1 सामने आया है जिसे उसका नाम एरिस दिया गया है दोस्तों बता दे कि डबलू या चो यान की वर्ल्ड हेल्थ और्गनाजेशन ने निगरानी रखना सुरू कर दिया है और भारत को भी इससे सतरक रहने की जरूत है तो आपको बिल्कुल भी सतरक रहने की जरूत है दोस्तों बता दे कि सबसी ज़्यादा जहां पर या नया वेरियेंट देखने को मिल रहा है और ब्रीटेन देश में देखने को मिल रहा है और हमारे भ भारत में भी EG 5.1 वेरियंट का सामना देखने को मिल रहा है तो ऐसे में आप इससे ले करके क्या काना चाहेंगे हमें नीचे कॉमेंट में अपना राय जरूर दीजेगा इस वीडियो को सेयर कीजे ताकि यह जानकारी और ओर कोई पता चल सके और ओर भी आज के इस बड़ी खबर की वीडियो की अपडेट हो सके तो चलिए इसी खबर के साथ मिलते हैं किसी और गीजेओ और नीजानकारी के साथ तब तक के लिए जय हिंद वंदी मात्रम